भारत ने रचा एक बहुत ही बड़ा इतिहास भारत का चंद्रयान मून के सरफेस पे सक्सेस्फुल लैंड हो चुका है जी हाँ फ्रेंड्स आपने बिल्कुल सही सुना भारत की इस बड़ी उपलब्धी को इंजोय करने के लिए आप हमें एक लाइक जरूर करें और विडियो को आन तक जरूर देखें आज का दिन हम सभी देशवासियों के लिए और हमारे साइंटिस्ट के लिए बहुत एक गर्व का दिन है क्योंकि आज भारत ने वहा काम कर दिया जो आज तक विश्व के कोई भी कंट्री ने नहीं किया हो जी हाँ फ्रेंट्स आपने बिल्कुल सही सुना भारत विश्व का चौथा कंट्री बन गया है जो के मून पे सौप्ट लैंडिंग किया हो और मून के सरफेस के सौथ पोल में लैंड करने वाला विश्व का पहला कंट्री बन चुका है इससे पहले विश्व में किसी भी देश ने मून के सौथ पोल में सौप्ट लैंडिंग नहीं किया है भारत के तरब से 14 जुलाई को लांज किया गया चंद्रयान 3 मिशन जो 23 अगस्त को मून के सरफेस पे सौप लैंडिंग करके विश्व रिकोर्ड बना चुका है और भारत ने यह काम सिर्फ अपने दुसरे अटेंड में ही कर दिखाया और यह सब सिर्फ संभव हो पाया है इस रोग के हर वास सांटिस्ट के वज़े से जिन्होंने चंद्रेंटू के फेल होने के से तूटे नहीं और पिछले गलतियों को सीखते हुए और सुधारते हुए चार साल तक ताबटोर मेहनत करके इतिहास रच दिया है और देश का नाम पूरे विश्व में सबसे उंचा कर दिया है और वहीं दूसरी और रसिया का लूना 25 जो की 16 अगस्ट को लांच किया गया था और लूना 25 में भी लैंडर और रोवर मौजूद थे जो सिर्क 5 दिनों में चांद में पहुँचने वाला था लेकिन रसिया का lunar 25, 21 अगस्त को जाकर moon के surface पे crash land कर गया और उनका mission पूरी तरह से फेल हो गया अगर रसिया अपने mission में successful होता तो भारत का air record नहीं बन पाता लेकिन भारत ने अपने कड़ी मेहनत और अपना intelligence का अपने second attempt में ही चान के surface पे land करके एक example set कर दिया है जिस वज़े से भारत ताजविस्प में सबसे number one पे आ चुका है चंद्रयान 2 के पीछे फेल होने का कुछ मुख्य रिजन थे जिसमें से चंद्रयान 2 में 5 thrust engine लगा हुआ था जो की velocity को कंट्रोल करता था जो की अनुमान से ज़्यादा thrust उतपन कर रहा था और वहीं second main vision था software का limitation जो की errors को detect करता है और साथी साथ बहुती small landing site था जिस वज़े से हमारा चंद्रयान 2 जस्ट landing के कुछ मिनट पहले ही crash कर गया लेकिन इस रोके scientist ने इस बार चंद्रयान 3 में सिर्फ 4 thrust engine लगाया जिससे की lander को उतना ही thrust मिला जितना की उसको जरूरी था और चंद्रयान 3 मिशन पूरी तरह से successful रहा चंद्रयान 3 का main objective था moon के surface पे soft landing करना और successful land किया भी अब lander से प्रग्यान rover बाहर आयागा और चांद के उस surface का जाजा लेगा जहां पर आज तक भारत का लावा कोई भी देश नहीं जा पाया है भारत ने अमेरिका, रूस और चाइना जैसे जैसे बड़े देशों को पीछे छोड़ते हुए विश्व का पहला ऐसा देश बन गया है जिसने चांद के surface के south pole पे land किया हो और एक नया विश्व रिकोर्ड बना दिया चंद्रयान 3 के इस सफलता को इंजोई करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और एक लाइक जरूर करें थांक्स फूर वाचिंग